तो हे गाइस, एक बार फिर सबका स्वागत है हमारे चैनल पर। गाइस आज मैं एक नया अपडेट लेकर आया हूं जो कि आपके गवर्नमेंट रिलेटेड जॉब के बारे में। यदि आपको एयरफोर्स में जाने का सपना है तो एक बार फिर से आपके लिए मौका है, आप जा सकते हो इंडियन एयरफोर्स में। बात करें तो यहाँ पे वेरियस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकल के आ रहा है, खासकर Group C Civilian पोस्ट के लिए यहाँ पे बहुत ही अच्छा भर्ती निकल के आ रहा है। यदि आप इंटरेस्टेड हो तो आराम से अप्लाई कीजिएगा। ऑफलाइन फॉर्म है, मैं आपको फॉर्म का फॉर्म का पीडीएफ नीचे डाल दूंगा, आराम से आप डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट के बारे में भी आपको बताएंगे। चलिए बात कर लेते हैं किस किस पोस्ट के लिए निकला हुआ फॉर्म। और गाइस चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही वीडियो मिलता रहेगा गवर्नमेंट जॉब रिलेटेड। तो देखिए सबसे पहला गाइस, देखिए यहाँ पे पोस्टल एड्रेस है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे पोस्टल एड्रेस दिया हुआ है, मतलब किस किस डिपार्टमेंट में निकला हुआ है। तो देख लीजिएगा, ये मैं आपको नहीं बताने वाला, सिंपल सा मैं आपको पोस्ट बताने वाला पोस्ट बताने वाला हूँ। साथ ही साथ इसका नोट जो पूरा नोटिफिकेशन है वो मैं पीडीएफ नीचे डाल दूंगा लिंक, तो आप जाके वहाँ आराम से देख सकते हो। सबसे पहले देख लीजिए आपको किस किस पोस्ट में निकला हुआ। तो देखिए कुक कुक में सबसे पहला पोस्ट निकला हुआ, नंबर ऑफ वैकेंसी एक ही है जो अनरिजर्व के लिए है। उसके बाद गाइज मेस स्टाफ है, इसमें भी एक पोस्ट है, और मल्टी टास्किंग स्टाफ यानी एमटीएस का एक पोस्ट है। यानी गाइज जो पहला नंबर पे air officer commanding air force central medical establishment Subroto park new Delhi में गाइज टोटल तीन पोस्ट निकला हुआ है, याद रखिएगा इंडियन एयरफोर्स में। उसके बाद बात करेंगे दूसरा दूसरा गाइज जो president central airmen selection board में गाइज यहाँ पे टोटल दो कैटेगरी में निकला हुआ, एक हिंदी टाइपिस्ट, एक मल्टी इसका मल्टी टास्किंग स्टाफ में। बात करेंगे तो हिंदी टाइपिस्ट के लिए एक पोस्ट है और एमटीएस के लिए यहाँ पे टोटल दो पोस्ट है। आगे बात करते हैं जो दूसरा फिर से पोस्ट निकला हुआ गाइस, फिर से एमटीएस निकला हुआ, ये दूसरा ब्रांच का है, ध्यान रखिएगा। एमटीएस के यहाँ पे ढेरों सारा पोस्ट आपको देखने को मिल जाएगा, बट वेरियस वेरियस लोकेशन में निकला हुआ है। तो ये मत सोचिएगा कि एक ही पोस्ट है, तो एक एक पोस्ट के बहुत सारे जगह निकला हुआ है। देख लीजिएगा एमटीएस के यहाँ एक पोस्ट है। बात बात करें तो हाउस कीपिंग का यहाँ पे एक पोस्ट रखा गया। चौथे नंबर पे गाइस जो गुरुग्राम में है गाइस, यहाँ पे कुक के लिए एक पोस्ट है, एमटीएस के लिए एक पोस्ट है, मेस स्टाफ के लिए एक पोस्ट है। आगे बात करें यहाँ पे फिर से न्यू दिल्ली की बात करें गाइज तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा हिंदी टाइपिंग का एक पोस्ट है, मल्टी इसका मल्टी टास्किंग स्टाफ यानी एमटीएस के यहाँ पे चार पोस्ट रखा गया है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे पोस्ट कोड डालते समय याद रखिएगा कहाँ कहाँ से आप फील कर रहे हो। हाउस कीपिंग स्टाफ का यहाँ पे चार पोस्ट रखा गया है। आगे बात करते हैं यहाँ पे सिक्स नंबर पे गाइज जो कि आपका न्यू दिल्ली से, यहाँ पे गाइज लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए टोटल नौ पोस्ट रखा गया, मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस का एक पोस्ट, हाउस कीपिंग स्टाफ का चार पोस्ट यहाँ पे रखा गया है।
आगे बात करते हैं यहाँ पे कानपुर डिवीज़न का, वहाँ पे गाइस मल्टीटास्किंग स्टाफ का एक ही पोस्ट है। आगे बात करें न्यू दिल्ली का फिर से यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए हिंदी टाइपिस्ट का एक पोस्ट रखा गया है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं गाइस यहाँ पे द स्टेशन कमांडर की बात करें गाइस तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे काफ़ी सारा पोस्ट है। एक एक पोस्ट के लिए देखिए हिंदी टाइपिस्ट का एक पोस्ट है, स्टोर कीपर का एक पोस्ट है, कारपेंटर का एक पोस्ट है, पेंटर का एक पोस्ट है, मेस स्टाफ का आपका यहाँ पे एक पोस्ट है। टोटल यहाँ पे आपका पांच पोस्ट हो जाता है। आगे बात करते हैं गाइस लास्ट जो दसवां नंबर न्यू दिल्ली पे गए the air officer commanding air force station में, यहाँ पे काफ़ी सारा वैकेंसी निकला हुआ वेरियस पोस्ट में। आपको देखिए एक एक करके मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। लोअर डिवीजन क्लर्क का एक पोस्ट, स्टोर कीपर का दो पोस्ट, स्पोर्ट स्टोर का गाइस पंद्रह पोस्ट यहाँ पे निकला हुआ है। सिविलियन मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट ड्राइवर के लिए यहाँ पे तीन पोस्ट रखा गया है। और यहाँ बात करें कुक के लिए तीन पोस्ट, कारपेंटर के लिए दो पोस्ट और हाउस कीपिंग के लिए छः पोस्ट, मेस स्टाफ के लिए छः पोस्ट और मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस के लिए टोटल छः पोस्ट। इतने सारे पोस्टों में वैकेंसी निकला हुआ है Indian air force civilian सी के लिए। आइए अब बात करते हैं गाइस यहाँ पे एज लिमिट के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है एज लिमिट आपके लिए। एज लिमिट देखिए अठारह से पच्चीस साल तक एज वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ ओबीसी और एसटी, ओबीसी के लिए यहाँ पे तीन ईयर के एज रिलैक्सेशन मिलेगा और एसटी एससी के लिए पाँच साल का यहाँ पे एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा। आगे ये अब जानते हैं कि क्वालिफिकेशन के बारे में। आपने तो पोस्ट जान लिया, अब क्वालिफिकेशन जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए पोस्ट देखिए स्टोर के लिए गाइस लेवल सिक्स का पे स्केल होने वाला है। इसके साथ आपका ग्रेजुएट होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है कोई भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से। साथ ही आपके पास एक्सपीरियंस है, डिजायरेबल है गाइस, इंपॉर्टेंट नहीं है, डिजायरेबल एक्सपीरियंस है तो आपको यहाँ प्रेफरेंस मिलने वाला है। लोअर डिवीजन क्लर्क एलडीसी की बात करें पे स्केल लेवल टू का होने वाला है, ट्वेल्थ क्लास पास होना चाहिए, प्लस इसमें आपको टाइपिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टाइपिंग आपका thirty five word per minute as a English और थर्टी वर्ड पर मिनट हिंदी में होना चाहिए। आगे बात करते हैं हिंदी टाइपिस्ट का गाइज, यदि आप फॉर्म भरे तो लेवल टू का आपका पे स्केल होगा, इसमें भी ट्वेल्थ पास चाहिए और thirty thirty words per minute Hindi में आपका टाइम टाइमिंग टाइपी टाइपिंग होना चाहिए। टाइम आपको दस मिनट का मिलेगा। आगे बात करते हैं स्टोर कीपर। यदि आप स्टोर कीपर का भर रहे हो तो यहाँ लेवल टू का मिलेगा और इसमें भी ट्वेल्थ पास होना चाहिए कोई भी मान्यता प्राप्त कॉलेज से, और साथ ही आपका ये डिजायरेबल है, ये आपका एक्सपीरियंस है तो काफ़ी आपको बेनिफिट मिलने वाला है। अगले बात करते हैं सिविलियन मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट का। तो गाइज इसमें आपको मैट्रिकुलेशन पास होना चाहिए, साथ ही साथ आपको light and heavy motor vehicle में लाइसेंस होना काफ़ी ज़रूरी है और प्लस टू साल का एक्सपीरियंस होना आपके लिए यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ डिजायरेबल नहीं है, यहाँ पे यहाँ पे रिक्वायर ही है कि आपको दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। यदि आप कुक का भर रहे हो गाइज तो यहाँ पे लेवल टू का ही पे स्केल होगा, मैट्रिकुलेशन चाहिए, साथ ही साथ आपको कुक से वन ईयर डिप्लोमा होना चाहिए।
पेंटर के लिए यदि आप भर रहे हो तो देखिए यहाँ पे टेंथ क्लास होना चाहिए, साथ ही साथ आपको पेंटर से आईटीआई पास होना चाहिए, साथ ही ए, आपका थोड़ा यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो काफ़ी बेनिफिट आपको यहाँ पे मिलने वाला है। कारपेंटर की बात करें यहाँ लेवल टू का पे स्केल है, टेंथ पास होना चाहिए, साथ ही साथ आपको कारपेंटर का से ट्रेड सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, तो ही आप कारपेंटर से भर सकते हो। आगे बात करते हैं हाउस कीपिंग का, तो मेट्रिकुलेशन पास होना चाहिए सिंपल, कोई भी मान्यता प्राप्त स्कूल से। मेस स्टाफ के लिए गाइस मेट्रिकुलेशन पास होना चाहिए और एक्सपीरियंस है तो आपको बेनिफिट मिलने वाला है। आगे बात करते हैं यहाँ पे एमटीएस के बारे में। एमटीएस में भी आपको गाइस मेट्रिकुलेशन पास होना चाहिए कोई भी मान्यता प्राप्त कॉलेज से, और साथ ही वन ईयर का एक्सपीरियंस वॉचमैन या लेजर या गेटनर ये सब रहेगा तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें गाइस तो यहाँ पे आपका रिटर्न टेस्ट लिया जाएगा और यहाँ पे सिलेबस दे दिया है। देखिए एलडीसी का गाइस सिंपल सा सिलेबस है, जो नॉर्मल एग्जाम में रहता है वही general intelligence, English language, numerical aptitude और जनरल अवेयरनेस, उसी तरह सबका यहाँ पे सिलेबस दिया हुआ है। अब मैं इसका नोटिफिकेशन का डाल दूंगा, आप डिटेल पढ़ लीजिएगा। इंपॉर्टेंट जो चीज़ है मैं आपको वहाँ बता दे रहा हूँ। लास्ट डेट यहाँ पे बात कर लेते हैं गाइस, तो देखिए जब से फॉर्म निकला तीस दिन के भीतर ये ऑफलाइन फॉर्म वहाँ तक पहुँच जाना चाहिए, एड्रेस दे दिया है। आइए इसके फॉर्म के बारे में जान लेते हैं। ये रहा गाइस इसका फॉर्म, नीचे में यहाँ पे कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन है और गाइस ये रहा फॉर्म। यह फॉर्म को आपको प्रिंट कराना है और पो, पोस्ट के जरिए गाइस इसको भेज देना है। यहाँ पे पोस्ट अप्लाई, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, यहाँ name, father name, date of birth और एज गाइज, एड्रेस यहाँ पे permanent address, current address, caste, आप कौन कास्ट से बिलोंग करते हो, सब कुछ हमें भर के एक एक चीज़। और यहाँ पे ऑफिशियली ये सिर्फ ऑफिस वाले भरेंगे, ये एडमिट कार्ड आपका हो जाएगा। बाकी यही कुछ है फॉर्म में। I hope आपको ए टू जेड नॉलेज मिल गया होगा। यदि फिर भी कोई भी डाउट है Indian air force civilian post के लिए तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपको हर एक डाउट क्लियर करने का ट्राई करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद दोस्तों।